Welcome to my channel. अस्सलाम वालेकुम। Hope you are doing well. ये फोर meter fabric है, प्रिंटेड fabric, crepe fabric है। इसकी विड्थ है फोर्टी फोर इंचेस और हम ये चार मीटर fabric में सलवार और कुर्ती दोनों तैयार करेंगे। तो इस तरह से हमने इसको विड्थ वाइज फोल्ड कर लिया है और अपना मेज़रमेंट ले लेंगे। जिस तरह से हमने अपना मेज़रमेंट लिया है आप भी उसी तरह से अपना मेज़रमेंट ले लें। इस तरह से फुल लेंथ हमारी है फोर्टीन इंचेस। तो इस तरह से हम किनारे की साइड पर आधा इंच का इस तरह से मार्जिन छोड़ते हुए मेज़रमेंट ले लेंगे। तो फोर्टीन इंच के हमारी फुल लेंथ है तो हम इसमें तीन इंच प्लस करेंगे क्योंकि ये शोल्डर में भी कम होता है और नीचे से फोल्डिंग भी होता है। तो इस तरह से फिर हमारी रेडी लेंथ फोर्टीन इंचेस की आ जाएगी। तो इस तरह से हम टॉप पार्ट को अलग कर लेंगे कट करते हुए और फिर इसका मेज़रमेंट लेंगे। तो इस तरह से हमारी शोल्डर है फोर्टीन इंचेस, तो उसका हम हाफ कर लेंगे तो हम शोल्डर रखेंगे सेवन इंचेस पर। और इसी तरह से आर्म होल भी हम रखेंगे सेवन इंचेस पर और इसी के साथ फिफ्टीन इंच पे कमर और हिप रखेंगे हम ट्वेंटी टू इंचेस पर। इसी तरह से आर्म होल को इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। एक इंच अंदर की तरफ हम फ्रंट आर्म होल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए ड्रॉ कर लिया है। आधा इंच कंधी डाउन करेंगे और नेक विड्थ हमने रखी है तीन इंच। इस तरह से फ्रंट नेक हमारा सिक्स इंच है और बैक फोर इंचेस। और इसी तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और चेस्ट का हम चौथा हिस्सा प्लस मार्जिन रखते हुए, मार्जिन हम डेढ़ इंच या दो इंच भी रख सकते हैं। इसी तरह से कमर का भी चौथा हिस्सा प्लस मार्जिन छोड़ते हुए और हिप का भी चौथा हिस्सा प्लस मार्जिन छोड़ते हुए हम नीचे दामन भी उतना ही रहेगा जितना हमारा हिप का साइज़ है। इसी तरह से हम लाइन टू लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसी के साथ आर्म होल का फ्रंट वाला शेप दे देंगे और बैक वाला, और इसी के साथ मार्जिन के साथ लाइन ड्रॉ करते हुए हम इसे कट कर लेंगे। और साथ ही बैक पार्ट को हटाते हुए फिर हम फ्रंट पार्ट का नेक और आर्म होल कट कर लेंगे इस तरह से। और इसी तरह से उसी फोल्डेड साइड में बचे हुए fabric में से हम स्लीव्स भी कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स का मार्जिन रखा है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट में से एक इंच हमने कम किया है। तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट हमारा एट इंच था, तो उसमें से हमने एक इंच कम करके सात इंच लिया है, प्लस टू इंच मार्जिन। इस तरह से हमने नौ इंच की स्लीव्स को फोल्ड किया है और इस तरह से तीन इंच का डाउन करते हुए स्लीव्स का शेप देकर इसी तरह से हमने स्लीव्स को कट कर लिया है मार्जिन छोड़ते हुए।
और इस तरह से फ्रंट में डाउन करते हुए स्लीव्स को खोलते हुए सामने से इस तरह से फ्रंट के स्लीव्स कट कर लेंगे। ये हो गया हमारे स्लीव्स। अब देखेंगे कि हमारे पास कितना fabric बचा है, इसे हम पूरा ही फोर फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से इसका मेज़रमेंट ले लेंगे। तो हमारी बॉटम पार्ट की लेंथ भी है 14 इंचेस की। तो इसी तरह से ये मेज़रमेंट कर लेंगे कि ये fabric हमारे पास कितना बचा है। तो ये 42 इंचेस का है। तो इसमें से हम 2 इंच हम इलास्टिक के लिए मार्जिन ले लेंगे। इस तरह से हम 2 इंच का नाप लेते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इलास्टिक के लिए। तो इसके बाद हमारा fabric बच जाएगा 14 इंचेस का। तो हम हाफ इंच इस तरह से लाइन ड्रॉ करते हुए एक्स्ट्रा पट्टी लगाकर हम बॉटम को स्टिच कर लेंगे तो हमारी रेडी लेंथ तैयार हो जाएंगी। इस तरह से हम क्रॉच एरिया 14 इंचेस पर रखेंगे और यहाँ से हम 16 इंच ले लेंगे। तो ये थोड़ी लूज़ टाइप की सलवार है, डेली यूज़ के लिए तो बहुत ही कंफर्टेबल होती है। बॉटम है हमारी 7 इंचेस की। तो इस तरह से एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए और आप देख रहे हैं इस तरह से हमने इसे कट कर लिया है और फोल्डेड साइड को भी अलग कर लेंगे। और इस तरह से ये ऊपर वाली साइड जो फोल्डेड थी उसे भी हमने कट करके अलग कर दिया है। सिंपल सलवार है डेली यूज़ के लिए तो बहुत ही कंफर्टेबल होती है। हमने टॉप और बॉटम पार्ट दोनों ही कट कर लिए हैं 4 meter fabric में। इस तरह से जो बचा हुआ fabric है उसे हम गले की पट्टी में राउंड में लगाएंगे, बुकरम लगाकर नहीं तैयार करेंगे। इस तरह से सिंपल सी एक पट्टी कट कर लेंगे, जिस तरह से हम आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस तरह से मार्जिन छोड़ते हुए कट कर लेंगे और फोल्ड करके हम गले पर लगाएंगे। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही कंफर्टेबल डेली यूज़ के लिए सूट हमारा रेडी हो जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आए, आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।